Welcome, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपके सामने बहुत ही अच्छा उत्तरमुखी प्लान लेकर आया हूँ। ये एक सब्सक्राइबर की रिक्वायरमेंट के अनुसार रेडी किया गया है। आइए किस प्रकार से इन्होंने जो प्लॉट लिया था वो प्लॉट किसी सोसाइटी में ली है और एज द सोसाइटी के कुछ रूल को भी इन्हें फॉलो करना था, उसको देखते हुए इनके इस प्लान को निर्माण किया गया है। इनके पास जो टोटल एरिया है, ये जो आप ब्लैक से देख पा रहे हैं ये टोटल एरिया है, जिसकी मेजरमेंट को मैं बता दूं तो ये 50 फीट है, यहाँ मैंने नोट करके रखा है, और ये 31 है, 31 और 50 का इनका टोटल एरिया है। यदि कैलकुलेशन करें तो ये करीब करीब 1550 स्क्वायर फीट के आसपास में आ जाते हैं। अब इनके यहाँ क्या था कि एज द रूल आपको इधर से 10 फीट छोड़ना है, इधर 3 फीट छोड़ना है, इधर 3 फीट छोड़ना है, उसके बाद आपको इस प्रकार से कंस्ट्रक्शन करना है। उस सोसाइटी में सभी घर इसी प्रकार से बने हुए हैं। तो देखिए हमने किस प्रकार से यहाँ कंस्ट्रक्शन कर दिया है। इनका इनका जो कंस्ट्रक्टेड एरिया है, अब इसे देख लें, ये कंस्ट्रक्टेड एरिया है 28 और 37, अर्थात यहाँ से यहाँ तक 28 है और यहाँ से यहाँ तक 37 में इनका कंस्ट्रक्शन किया गया है। नॉर्थ फेस है और इन्हें पूर्व फेस, दोनों फेस इसे बनाया गया है कि ये पूर्वमुखी भी हो गया, ये पूर्वमुखी, चूंकि इसी प्रकार का कंस्ट्रक्शन था। तो आइए, ये नॉर्थ दिशा है, रोड इधर है, एक बड़ा डोर इनको यहाँ पर रखना है कि अपने व्हीकल को यहाँ अंदर कर सकते हैं और चाहे तो यहाँ से मुख्य रूप द्वार के रूप में इसे भी यूज किया जा सकता है। अब है कि इनका मुख्य द्वार हमने उत्तर में बिल्कुल यहाँ एन फोर में दे दिया है, बिल्कुल सटीक जगह पर, जो मनी एंड अपॉर्चुनिटी का क्षेत्र है, इस क्षेत्र का मुख्य द्वार अति शुभ माना जाता है उत्तर दिशा में। इसलिए हमने इन्हें सजेशन दिया कि एक द्वार आप यहाँ रख लें, इस द्वार से आवागमन आप करें और जब व्हीकल की आवश्यकता हो तो ही आप इस द्वार को ओपन करें। सोसाइटी के रूल भी मेंटेन हो गए और आपने अपने घर को वास्तु के अनुरूप भी कर लिया। तो डोर से जैसे आते हैं तो ये अपने एक हॉल में चले आते हैं, या फिर इस डोर से इन्होंने अपनी व्हीकल यहाँ लगाई और यहाँ से आए तो ये हो गया इनका बरामदा। पूर्व दिशा में बरामदा है, 11 फीट और 7 फीट का इनका बरामदा दिया है। यहाँ से इंटर करेंगे, बिल्कुल ई फोर में इंटर करेंगे। ये बहुत इंद्र का जगह है, अति शुभ जगह माना जाता है। यहाँ से इंटर करेंगे और यहाँ से होते हुए ये अपने हॉल में आ जाएंगे। हॉल की मेजरमेंट है 15 और 18, 18 फीट और 15 फीट का इनको डाइनिंग और ड्राइंग हॉल दिया गया है।
इसी से कनेक्ट इनका पूजा घर बिल्कुल ईशान वाले क्षेत्र में हमने लगा दिया है। सात बाय चार काफ़ी स्पेसियस पूजा घर है। और यहाँ से बिल्कुल अग्नि वाले क्षेत्र में इनको रसोई दे दिया गया है। रसोई सात बाई दस का दिया गया है, थोड़ा साइज छोटा है परंतु रसोई अच्छी है। रसोई के पास आपको एक डोर दिख रहा होगा। इनका इनका कहना था कि भविष्य में हम रेंट पर्पस से अपने घर को यूज करेंगे, तीन तल बनाएंगे तो सीढ़ी इस प्रकार से हो कि सोसाइटी का रूल भी फॉलो हो जाए और सीढ़ी घर से बाहर से भी यूज हो जाए और अंदर से भी यूज हो जाए। तो हमने सीढ़ी को यहाँ लगा दिया, एक डोर इनको इस स्थान पर हमने दे दिया बिल्कुल दक्षिण में, और वो भी बिल्कुल वास्तु के अनुरूप सटीक स्थान पर। तो एक डोर इनका यहाँ आ गया है कि इनका रेंटर इधर से आएगा और ये सीढ़ी से ऊपर चला जाएगा और ये अपना डोर यहाँ से लगा के अपने नीचे वाले फ्लैट्स को सेपरेट कर सकते हैं। तो बिल्कुल दक्षिण दिशा में सीढ़ी दी गई है, दक्षिण दिशा में ये डोर बिल्कुल सही स्थान पर दिया गया है। ये केवल रेंटर के लिए, रेंट पर्पस जब बनाएंगे तब के लिए। अब ये यहाँ इतना जगह है आपके पास, नैऋत्य कोण वाले क्षेत्र में आर वन लिया है हमने, ये है नाइन फीट और ये है चौदह फीट। ये मास्टर बेडरूम है। इस बेडरूम में शौचालय बाथरूम एक अटैच्ड है जिसकी चार फीट चौड़ाई एवं आठ फीट लंबाई है। ये आप देख सकते हैं, यह भी बिल्कुल वास्तु के अनुरूप लिया गया है। यह जो क्षेत्र होता है, ये, ये जो क्षेत्र होता है ये बिल्कुल क्षेत्र है शौचालय के लिए, जो हम डिस्पोजल का जोन बोलते हैं, जिसे हम विसर्जन का जोन या डिस्पोजल का जोन कहते हैं, उसी जोन में ये हमने शौचालय लिया है बिल्कुल सटीक जगह पर, मेजरमेंट डिग्रियों के अनुसार। हमारे यहाँ जो निर्माण होती है हम लोग उसे में डिग्रियों के अनुसार मेजरमेंट करते हैं। यदि आपके घर की दिशाएं घूमी हुई है तो डिग्रियां अति महत्वपूर्ण हो जाती है। अब देखिए हमने डिग्रियों के अनुसार यहाँ शौचालय ले लिया। अब दूसरा इनका था कि गेस्ट रूम इन्होंने यहाँ बनाया है, ये तेरह है और ये नौ है, तेरह बाय नौ में गेस्ट रूम है। इस गेस्ट रूम से अटैच्ड एक शौचालय बाथरूम है। यह भी शौचालय बाथरूम बिल्कुल सटीक जगह डिप्रेशन वाली जोन में ली गई है, लो एनर्जी में। अब जितना आप देख रहे हैं येलो से, ये सभी जो विंडो के सिंबल हैं, बाकी चीज़ें तो आपको शायद क्लियर हो ही गई होगी। ये बिल्कुल किस प्रकार से निर्मित है, इसमें इस घर को निर्माण करने में वास्तु के के रूल का पालन किया गया है और ये घर वास्तु के अनुसार 80% से अधिक वास्तु का रूल इसमें अपनाया गया है। आप भी चाहते हैं कि आपका घर वास्तु के अनुसार बने या घर की वास्तु को चेक कराना चाहते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।